हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? तो आज मैं अपनी फर्स्ट रेसिपी में आपको दिखाने वाली हूँ कड़ी। सेव की कड़ी कैसे बनाते हैं आज आप हम सीखेंगे बिल्कुल इजी तरीके से। उससे पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो। तो हमने लिया है ये दही, जो कि मेरे घर का ही जमा है ये दही, और ये है सेव झार, मोटी वाले सेब की झार है ये। ये कैसे बनाते हैं ये तो शायद आपको पता होगा, अगर नहीं हुआ तो कमेंट बॉक्स में बताएं तो मैं इसका भी वीडियो बना के आपको डाल दूंगी। और ये मेरा दही है, जो कि इसमें मैंने पानी डाल लिया है, आधा दही आधा पानी। और ये है बेसन, इसमें मैं चार चम्मच बेसन के मिलाऊंगी कढ़ी बनाने के लिए। चार चम्मच मैंने इसमें बेसन डाला है। अब टेबल स्पून लेना है हमें, छोटी चम्मच खाने वाली, और इसको अच्छी तरह से फेंटना है। आप चाहें तो रई से फेंट दें, अदरवाइज़ आपके पास रई नहीं है तो आप वैसे भी फेंट सकते हो, ऊपर नीचे करके उसको चम्मच से सही तरीके से। तो इसको मतलब अच्छी तरह से फेंटना है, इसमें आपके लम्स नहीं रहना चाहिए। फिर अब हम इधर करेंगे कढ़ी बनाने की तैयारी। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच ले लिया है तेल सरसों का, और यहाँ पे ले ली है हरी मिर्च। हरी मिर्च को मैं काटूंगी नहीं, डंठल अकेला निकाल दूंगी। और यहाँ पे ये थोड़ा सा जीरा लिया है मैंने अभी, और ये तेल गरम करने के बाद मैं जीरा इसमें डाल दिया है। अब मैं इसमें डालूंगी हरी मिर्च, क्योंकि खड़ी मिर्च खाने में ना बड़ा ही मज़ा आता है जो फ्राई वाली होती है। तो मैंने यहाँ पे तेल को अच्छी तरह से वो मिर्च को भूंज लिया है, और यहाँ मैंने अपने मठे को जो है अच्छी तरह से फेंट लिया है दही को। अब मैं इसमें डाल दूँगी। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखना, कढ़ी बनाते बनाते कि जब हम दही को डालते हैं ना, मठा बोलो या दही बोलो, तो उसको हमें रेगुलर चलाना है, नहीं तो वो फट जाएगा। और इधर मैंने उतना ही पानी डाल दिया है, क्योंकि मेरा दही काफ़ी खट्टा था और गाढ़ा भी था, तो उसी क्वांटिटी में मैंने इधर इसमें पानी मिला दिया है। अब देखिए फ्रेंड्स, अच्छे खासा हमारा मिक्सचर बन गया है। बस अब जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाए तब तक हमें इसको लगातार चलाना है। उबाल आने तक हमें इसको रेगुलर चलाना है। अभी इसमें हमें कुछ भी नहीं डालना है। जब उबाल आने लगेगा तो हम इसमें डालेंगे। तो फ्रेंड्स ये थोड़ी देर हो गई है, अब दस मिनट हो गए समथिंग इसको टारते टारते। अब इसमें मैं डालूँगी हल्दी पाउडर एक चम्मच, क्योंकि इसमें उबाल आने लगा था इसलिए मैं इसमें मसाले मिक्स कर रही हूँ। अब मैंने धनिया पाउडर डाल दिया है एक चम्मच, और इसमें मैंने डाली है एक चम्मच लाल मिर्च। थोड़ी सी कढ़ी ना तीखी ही अच्छी लगती है, तो मैंने इसमें ये मसाले डाल दिए हैं। और देखिए बहुत ही मस्त वाला कलर आ गया हमारी कढ़ी का। तो आप लोग कढ़ी कैसे बनाते हैं ज़रूर शेयर करना। अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो वो भी बताना कमेंट में। अब मैं यहाँ पे इसका करती हूँ तड़का तैयार। बिना तड़का के तो कढ़ी अधूरी ही रहती है।
तो यहाँ पे मैंने ली है लौंग। फिर अब मैं लेने जा रही हूँ, अभी इसको तवे पे भूनने जा रही हूँ लौंग, काली मिर्च और जीरे को। तवे गरम, तवा मैंने गरम कर लिया है, अब इसको मैं अच्छी तरह से भूंज लूँगी। जब इसमें थोड़ा सा धुआँ निकलने लगे और ये भुन जाए ना, तब हमें गैस बंद करना है, क्योंकि इसका खुशबू अपने आप ही आने लगती है। तो देखो दोस्तों, इसमें धुआँ सा निकलने लगा है। अब मैंने गैस कर दी है बंद और इसको ना मैंने खलबत्ते में ले लिया है। अगर आपके पास खलबत्ता नहीं हो ना तो आप इसको जो खाना पर रोटी सेकते हैं ना चौकी, उस पर भी आप इसको कूट सकते हो। तो मैंने ये बारीक मिक्सचर बना लिया है। अब इधर मैंने ली है हींग एक चुटकी, बिना हींग के तो कढ़ी में स्वाद आने वाला ही नहीं है दोस्तों। तो मैंने हींग ली है। अब मैंने ये जो मिक्सचर है वो बना के अभी रख दिया है, जब तक हमारी कढ़ी अच्छे से उबल जाएगी। अभी हमें कढ़ी में उबाल आ गया है, तो अब हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए बिल्कुल छोड़ देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। एकदम फुल फ्लेम मत करना, नहीं तो सारी कढ़ी आपकी उफन के बाहर निकल जाएगी फ्रेंड्स। तो हमने ये मीडियम टू लो फ्लेम पे कर दिया है। अब इसमें बढ़िया तरीके से बुलबुले उठ रहे हैं और कलर देख रहे हैं आप कितना गजब का आया है, एकदम येलो, बहुत ही मस्त और खुशबू भी इसकी काफ़ी अच्छी आ रही है दोस्तों। हमारी कढ़ी को अब उबलते हुए अभी पंद्रह मिनट के समथिंग हो चुके हैं। आप देख सकते हैं कितनी थी और कितनी रह गई है। यहाँ पे अब हम तर करते हैं तड़का तैयार। तो ये मैंने बर्तन गरम कर लिया है अपना तड़के वाला पैन, और अभी इसमें मैं डालूँगी ऑयल, सरसों का ऑयल। एक चम्मच मैंने इसमें सरसों का ऑयल डाला है, जो सब्जी वाली चम्मच होती है, उसको मैं अच्छी तरह से गरम कर लूँगी। देख रहे हैं आप, धुआँ निकलने लगा है इसमें। तो अब मुझे डालना है तड़के वाला मिक्सचर। इसमें हम थोड़ा सा खड़ा जीरा भी डालेंगे, जिससे कि वो भुना हुआ जीरे की खुशबू कढ़ी में आए। तो अभी तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा धुआँ निकलने लगा है। अब मैं इसमें गैस को कर दूँगी बंद।
तड़का पैन तैयार हो गया। अब हम इसमें डाल देंगे मिक्सचर और अच्छी तरह से ये भुन जाएगा। बस हमें अपनी कढ़ी का ढक्कन खोलना है और इसमें डाल देना है। ये लग गया हमारा तड़का। अब हम ले लेंगे सेव। सेव जो हमें अभी नहीं डालने थे, हम तड़के के बाद ही इसके अंदर सेव डालेंगे। अब मेरा तड़का लग चुका है, अब हम इसमें सेव भी डाल देंगे फ्रेंड्स, पर एकदम से नहीं खोलना है, अदरवाइज़ सारी खुशबू उड़ जाएगी। तो मैं इसमें देख सकते हैं कितना प्यारा मस्त कलर आया है और कितना प्यारा, मतलब मुंह में देख के पानी आ रहा है दोस्तों। आपको कैसी लगी ये रेसिपी ज़रूर बताइए कमेंट्स करके। और अभी मैं इसमें सेब डाल दूँगी। अब ये थोड़ी देर इसमें डले रहने देंगे और जिससे कि सेब अच्छे से कढ़ी के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएंगे। तो आज हमारी कढ़ी की रेसिपी आपको कैसी लगी फ्रेंड्स, प्लीज़ वीडियो में लाइक शेयर ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और कैसे आप बनाते हैं, क्या करते हैं, आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.